हेलो दोस्तों, आप सभी से बात करेंगे यहाँ पर Pidilite Industries के बारे में। दोस्तों, इस कंपनी के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं और कंपनी ने कितना बढ़िया दोस्तों परफॉर्मेंस दिखाया है और कंपनी एक्चुअली देखिए आगे कितनी इंप्रूवमेंट कर पाती है नहीं, उससे रिलेटेड भी डिस्कस करेंगे। इसमें फ्रेश एंट्री लेना सही रहेगा क्या या स्टॉक और भी करेक्शन दिखा सकता है, वो भी यहाँ पर हम अंडरस्टैंडिंग करेंगे। देखिए यहाँ पर दोस्तों कंपनी बहुत बढ़िया है, पूरे इंडिया में दोस्तों इस कंपनी के बिजनेस का काफ़ी बड़ा वेटेज है और करीब दोस्तों आप कहूँगा सौ देशों में इस कंपनी के प्रोडक्ट सेल होते हैं और आप कहूँगा कंपनी अपना बिजनेस इतने देशों में कर कर दिखाती है। तो Pidilite Industries बहुत ही वैल्यूबल और बढ़िया कंपनी है। रिजल्ट की बात हो या कंपनी के बिजनेस की दोस्तों, हर किसी चीज़ में कंपनी काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर परफॉर्मेंस दिखाती है। तो देख लेते हैं इस कंपनी के रिजल्ट कैसे रहे और हमें क्या करना चाहिए वो यहाँ पर हम अंडरस्टैंडिंग करेंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये सभी फिगर्स इन कंपनी ने जो दिखाए करोड़ में है। यहाँ पर हम पहले देख लेते हैं कंपनी के टोटल इनकम के बारे में। तो यहाँ पर आपको नजर आएगा दोस्तों कंपनी का इनकम जिस तरीके से पिछले साल दिसंबर महीने में दोस्तों 2020 में 1976 जो कंपनी ने करोड़ में कमाया था दोस्तों इनकम, वो बढ़कर 2422 यहाँ पर हो चुका है करोड़ में। बढ़िया तरीके से इंप्रूवमेंट कंपनी की दिखाई देती है दोस्तों यहाँ पर Pidilite Industries की यहाँ पर इनकम के अंदर। और यहाँ पर हम जैसे क्वार्टरली बेस पर बात करें तो पिछले क्वार्टर में देखिए 2229 जो करोड़ में कंपनी का इनकम था वो बढ़कर देखिए इस बार 2422 यहाँ पर करोड़ हो चुका है। तो डेफिनेटली यहाँ पर एक बात समझ में आ रही है कि दोस्तों company yearly and quarterly basis पर अपनी इंप्रूवमेंट कर कर दिखा रही है टोटल इनकम में, बट प्रॉफिट क्या यहाँ पर दोस्तों कंपनी ने कमाया है वो देखना जरूरी है। प्रॉफिट आफ्टर द टैक्स की बात करें दोस्तों तो देखिए कंपनी कैसे यहाँ पर परफॉर्मेंस रखती है। तो पिछले साल कंपनी ने दोस्तों देखना आपको बताना चाहूँगा 409 करोड़ का यहाँ पर प्रॉफिट कमाया था, वो यहाँ पर घटकर दोस्तों इस बार देखिए 322 करोड़ हो चुका है। तो कंपनी ने यहाँ पर लॉस दर्ज किया है ईयरली बेसिस पर दोस्तों एंड क्वार्टरली बेसिस पर आल्सो कंपनी यहाँ पर दोस्तों लॉस ही है। बोल तो कंपनी का प्रॉफिट यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है क्वार्टरली और ईयरली बेसिस पर। अभी यहाँ पर आपके माइंड में आएगा कि सर यहाँ पर तो कंपनी ने टोटल इनकम दिखाया था बढ़िया तरीके से क्वार्टरली और ईयरली डेफिनेटली दोस्तों, बट उसमें से जो एक्सपेंसेस टैक्सेस वगैरह डिडक्ट होकर जो कंपनी के पास प्योर प्रॉफिट बचा है वो यहाँ पर हमने ज़रूर देखा है। और इससे आपको अंदाज़ा आता होगा कि कंपनी क्वार्टरली एंड ईयरली दोस्तों यहाँ पर उतना कोई बढ़िया परफॉर्मेंस दिखा नहीं पाई है। यहाँ पर हमें डेफिनेटली समझ में आ रहा है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे दोस्तों इस स्टॉक में हमें करना क्या है। Pidilite Industries की बात करें कंपनी दोस्तों यहाँ पर बहुत अच्छी है, ज़रूर ये बात याद रखना। कंपनी में थोड़े बहुत यहाँ पर 19-20 रिजल्ट डाउन आए बोले तो हमारे लिए अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि अभी स्टॉक में दोस्तों करेक्शन होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये स्टॉक अभी फिफ्टी हाई के करीबी है। सत्ताईस सौ रुपये का दोस्तों इसका फिफ्टी हाई है, अभी ये पच्चीस सौ के ऊपर ही चल रहा है। तो गिरावट होना एक अच्छा मौका होता है। गिरावट बोले तो देखिए बेनिफिट वाली बात होती है और अच्छे स्टॉक गिरावट में ही खरीदने चाहिए दोस्तों। करेक्शन में जैसे यहाँ पर हम देखें पाँच दस परसेंट का परसेंटेज हो करेक्शन का तो वो अच्छा रहता है। यहाँ पर दोस्तों Pidilite Industries के बिजनेस की बात करें तो कंपनी काफ़ी अच्छी तरीके से बिजनेस कर कर दिखाती है। फेविकॉल, डॉक्टर फिक्सिट, फेविक्विक ऐसे अनगिनत दोस्तों प्रोडक्ट है जो यहाँ पर कंपनी सेल कर कर यहाँ पर काफ़ी बड़े तरीके से बिजनेस करती है। और ऐसी कंपनी नहीं दोस्तों की जो अभी अभी आई है बोलकर सालों से वर्क कर रही है और वैल्यूबल यहाँ पर चीज़ें दोस्तों कंपनी प्रोवाइड कर रही है। इंडियन मार्केट में काफ़ी वेटेज है इस कंपनी का। यहाँ पर दोस्तों नॉट जोक कि सौ देशों में यहाँ पर बिजनेस करना बोले तो कंपनी में दम है, ये समझ में आना चाहिए आपको। और यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर आपको मार्केट कैप इस कंपनी का कितना है दोस्तों, एक लाख इकतीस हज़ार पाँच सौ चौंसठ करोड़ का। तो कंपनी काफ़ी बड़ी है, पैसे आपके सेव रहेंगे दोस्तों इस कंपनी में। और आरओसी वगैरह भी काफ़ी अच्छे तरीके से मेंटेन रखा है। कंपनी डे फ्री है ऑलमोस्ट। यहाँ पर कंपनी के रिजल्ट अच्छे आते हैं, कंपनी का आरओसी मेंटेन है दोस्तों, और कंपनी डिविडेंड का पे आउट भी बहुत अच्छी तरीके से करती है। बैलेंस शीट की बात करें तो कंपनी के पास देखिए तगड़ा रिजर्व नजर आता है दोस्तों, वो भी यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा। करीब यहाँ पर सितंबर महीने या दिसंबर महीने की बात करें, मैं थोड़ा आपको डिटेल बताना चाहूँगा कंपनी के बारे में, तो यहाँ पर और भी अपडेट नहीं हुआ दिसंबर का, वो अपडेट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए कंपनी के पास पाँच हज़ार सात सौ यहाँ पर दोस्तों करोड़ का कंपनी के पास रिजर्व पड़ा है। तो कंपनी बहुत ही बड़ी है और कंपनी के पास पैसे भी काफ़ी अच्छे दिखाई देते हैं। अब इसमें देखिए आज थोड़ी क्या गिरावट होगी दोस्तों, लोगों ने फटाफट माल उठाना स्टार्ट किया है। और यहाँ पर आपको नजर भी आएगा, करीब यहाँ पर हम कह सकते हैं कि साढ़े पाँच लाख के करीब की क्वांटिटी इसमें खरीदी गई है। और यहाँ पर आप बाइंग भी देख सकते हैं कंटिन्यू इस कंपनी में हो रही है। तो आप यहाँ पर डिसीजन ले सकते हैं इजीली। इसमें मैं आपको खाली यही कहूँगा जिनके पास है वो एवरेज कर सकते हैं, क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। गिरावट एक अच्छी अपॉर्चुनिटी ही रहेगी दोस्तों आपके लिए। Thank you.